जय हिंद दोस्तों। तो आज की video one liner GK question in Hindi है। तो पहला प्रश्न देखिए, ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया? शेरशाह सूरी ने। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri. Vitamin C की कमी से कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? Vitamin C. Vitamin D की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जम, जमता? विटामिन के। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? बांझपन का रोग होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से है? ए और ई है। साधारण नमक का रासायनिक नाम है NaCl। हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड N2O, जिसे N2O कहते हैं। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? 500 सेकेंड। देखिए 500 सेकेंड यहाँ पर दिया है तो आप मिनट में भी बता सकते हैं। भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब और कहाँ किया? 14 मई 1974 को। कहाँ पर? पोखरण, राजस्थान में। कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो हार्डवेयर कहते हैं। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? रेडॉन। कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया गया? सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो यह दूध से। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? Fairy Queen. भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई? चीनी आक्रमण के समय 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, 712 ईस्वी। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया कौन था? मेगस्थनीज था। श्रीलंका का पुराना नाम सिलोन है। लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में कहा आयोजित दरबार में भारत में क्राउन शासन की घोषणा की? कहाँ पर? इलाहाबाद में आयोजित दरबार में। लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासन ने की? हैदराबाद के निजाम ने। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? गौड़ जनजाति है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? Annie Besant.
भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई? बाईस भाषाएं हैं। चीन की मुद्रा कौन सी है? युयान। रेड क्रॉस की संस्थापक कौन? हेनरी डुनाट। हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग एनीमिया। भारत कोकिला कौन कहलाती है? सरोजनी नायडू को। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवानी शुरू की? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जिसे बीएचयू कहते हैं, मदन मोहन मालवीय ने बनवाया था। अर्थशास्त्र के लेखक कौन? चाणक्य कौटिल्य। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? कन्याकुमारी में। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? काठमांडू, नेपाल। दक्षेस के कितने देश सदस्य हैं? आठ। भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? सिद्धार्थ। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में? ऋग्वेद में। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? छोटी आंत में। आनुवंशिकता के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? ग्रेगोर मेंडल ने। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? तांबा का। बाल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? पृष्ठीय तनाव पर। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? शहतूत के पत्ते पर। राजस्थान में खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबे की खान के लिए। पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह है। मनुष्य की आंख में किस वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना में। सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का संचरण किस विधि के द्वारा होता है? विकिरण के द्वारा होता है। डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया? वाटसन और क्रिक ने। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? डेसिबल में मापी जाती है। मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? एपीकल्चर। किसी वेबसाइट की प्रथम पृष्ठ को क्या कहते हैं? Home page. गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? 332 मीटर प्रति सेकेंड होती है। एक मात्र कौन सा जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमता है? शुक्र है। सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी है? हाइड्रोजन। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। होम्योपैथिक का संस्थापक कौन? हनीमैन। फलों को पकाने में कौन सी गैस उपयोग में लाई जाती है? इथिलीन।
एक किलोबाइट केबी में कितनी बाइट होती है? एक हज़ार चौबीस बाइट। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? जवाहरलाल नेहरू ने। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? बटुकेश्वर दत्त। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की? 1940 में। कॉमनवेल्थ पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? एनी बेसेंट ने। एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है अमर्त्य सेन को। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके प्रयास से बनाया गया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से। भारत की तट रेखा की लंबाई कितना है? पचहत्तर सौ सोलह, यानी कि सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर है। विश्व में अभ्रक माइका जिसे कहते हैं का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? भारत में होता है।